हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। बहुत बड़ी दो खबरें लेकर आया हूं मैं सभी कर्मचारियों और पेंशन्स के लिए, दोनों बिग अपडेट हैं। दिल खुश हो जाएगा आपका आज 9 जून 2021 की ये खबरें सुन करके। पूरे वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, ये वीडियो सभी कर्मचारियों और पेंशन्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में लास्ट तक। और अगर चैनल पर पहली बार आए, यानी अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक फ्री ऑफ कॉस्ट सब्सक्राइब नहीं किया तो आपके स्क्रीन पर सब्सक्राइब का एक रेड कलर का बटन होगा, उस पर प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ आप हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए इस घंटे के निशान को हिट करके ऑल नोटिफिकेशन को सेलेक्ट करना बिल्कुल मत भूलेगा, तभी आपके पास हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आ पाएगी और आप हमारी वीडियोस को कंटिन्यू वॉच कर पाएंगे। आपको दोनों को दोनों ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखाए जाएंगे। चलिए लेके चलते हैं पहली न्यूज़ पर। तो आप सभी को पता है कि जो कर्मचारियों के जो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक में जो पॉजिटिव पाए गए उनके ट्रीटमेंट को लेकर, रेगुलाइजेशन को लेकर लेकर हॉस्पिटलाइजेशन और क्वारंटाइन पीरियड को लेकर टाइम टू टाइम जो है डीओपीटी यानी department of personnel and training जो है टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन या बोल सकते हैं कि एडवाइजरी जारी करती रही है। तो अब फिर से कर्मचारियों के लिए एक राहत की खबर है। आप देख सकते हैं department of personnel and training के लीव एंड अलाउंसेस डिवीज़न की तरफ से 7 जून 2021 को एक बहुत ही महत्वपूर्ण या बोल सकते हैं इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इसमें अलग अलग सिचुएशन है और अलग अलग सिचुएशन के हिसाब से कर्मचारियों को कई सारी राहत भी दी गई है। पहला सिचुएशन आप देख सकते हैं, थोड़ा मैं डिटेल बताऊंगा इस वीडियो को कि ऐसे कर्मचारी जो कोविड पॉजिटिव पाए गए हैं और घर पर ही उनको आइसोलेशन उन्होंने लिया या घर पर ही क्वारंटीन रहे हैं, तो उनको क्या उनको, उनको पीरियड जो एब्सेंस होगा वो किसमें काउंट होगा आप देख सकते हैं कि shall be granted commuted leave up to 20 days if due and admissible without medical certificate और mere production of his COVID positive report। यानी उनको 20 दिनों तक की जो है कम्यूटेड लीव उनको प्रोवाइड किया जाएगा बिना मेडिकल सर्टिफिकेट के, और सिर्फ कोविड पॉजिटिव रिपोर्ट अगर आप उनको देते हैं तो आपको 20 दिन का जो है कम्यूटेड लीव लीव बिना मेडिकल सर्टिफिकेट को आपको प्रोवाइड कराया जा सकता है। अगर आपके पास कम्यूटेड लीव सपोज नहीं है तो आगे आप देख सकते हैं उसमें स्पेशल कैजुअल लीव 15 दिन की मिल सकती है, या आपकी अर्न लीव मिल सकती है, हाफ पे लीव 5 दिन की मिल सकती है। डिटेल में आप पॉज करके पढ़ सकते हैं। अब आप दूसरी सिचुएशन पर लेके चलते हैं, ऐसी सिचुएशन जिसमें आप कोविड पॉजिटिव पाए गए लेकिन आप हाँ, होम आइसोलेशन पर रहें, लेकिन उसके बाद आपको हॉस्पिटलाइजेशन होना पड़ा है। उस सिचुएशन में क्या होगा आप देख सकते हैं। पॉइंट नंबर पहले में दे दिया है कि अगर आपके पास, तो उस सिचुएशन में आपको फिर वही है कि आपको कोविड पॉजिटिव पाए गए और ट्वेंटी डेज़ का आपको कम्यूटेड लीव मिलेगा या स्पेशल कैजुअल लीव मिलेगा या ट्वेंटी डेज़ का आपको अर्न लीव प्रोवाइड कराया जाएगा। दूसरा देख सकते हैं और कि अगर इसके बाद में हॉस्पिटलाइजेशन हुआ तो ट्वेंटी डेज के बाद भी आप हॉस्पिटलाइज रहें तो आप उसके बाद में भी आपको कम्यूटेड लीव प्रोवाइड की जाएगी, लेकिन उसके लिए आपको फुल प्रूफ जो हॉस्पिटलाइजेशन के आपके पास डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको वहाँ पर प्रोवाइड कराने होंगे। तो सरकार ने सभी कर्मचारियों का ध्यान रखा है। आप देख सकते हैं पॉइंट नंबर तीन है, ऐसे कर्मचारी जिनके फैमिली मेम्बर कोई भी कोविड पॉजिटिव या उनके पेरेंट्स पाए गए हैं तो उस सिचुएशन में क्या होगा? तो आप देख सकते हैं उस सिचुएशन में कोविड नाइन्टीन जो आपके फैमिली मेम्बर या आपके पेरेंट्स आए तो उस सिचुएशन में आपको पंद्रह दिन का स्पेशल कैजुअल लीव सरकार की तरफ से प्रोवाइड कराया जाएगा। और अगर ये दूसरे केस में आप देख सकते हैं कि अगर कोई आपकी फैमिली मेम्बर या आपके पेरेंट्स में से कोई हॉस्पिटलाइजेशन हुआ है इस सिचुएशन में तो भी आपको पंद्रह दिन का एस सी एल यानी कि स्पेशल कैजुअल लीव प्रोवाइड कराया जाएगा। तो आप इनमें से जिस सिचुएशन में आते हैं आप हमें कमेंट करके जरूर बताएगा और आपको ये डी ओ पी टी का इंस्ट्रक्शन कैसे लगे आप हमें कमेंट करके जरूर बताएगा। दूसरी नोटिफिकेशन के लिए चलते हैं। दूसरी नोटिफिकेशन भी इसी से रिलेटेड है कि आपको जो पल्स ऑक्सीमीटर, आपको आपको पता है कोविड नाइन्टीन में सबसे इंपॉर्टेंट पल्स ऑक्सीमीटर होता है, जिससे पल्स की उसमें पल्स मापी जाती है, पल्स का मेजरमेंट किया जाता है। तो उसके लिए एक डिवाइस ज़रूरत होती है, वो डिवाइस का नाम है ऑक्सीमीटर। और सरकार ने बोला है कि आप अपने घर में एक पल्स ऑक्सीमीटर ज़रूर रखिए, जिसका रिम्बर्समेंट सरकार खुद करेगी और उस रिम्बर्समेंट की कॉस्ट सरकार ने बारह सौ रुपये रखी है। तो आपको पता है ये पहले से नोटिफिकेशन था, लेकिन बहुत सारे कर्मचारी जो बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे थे कि हम किस फॉर्मेट में उसको फिलअप करके अपने जो है एस्टेब्लिशमेंट ब्रांच या जहाँ पर भी कैश ब्रांच वगैरह वहाँ पर सबमिट करें, तो सरकार ने फाइनली एक उसका एक फॉर्मेट भी पब्लिश कर दिया, जारी कर दिया। आप देख सकते हैं ये वो फॉर्मेट है। आप अगर कमेंट में यस करेंगे तो इस फॉर्मेट को मैं अपने डिस्क्रिप्शन में लिंक में डाल दूंगा, वहाँ से आप इसको डाउनलोड करके सीधा आप वहाँ पर जो है उनसे बारह सौ रुपये का रिम्बर्समेंट ले सकते हैं। ये वो फॉर्मेट है, आप देख सकते हैं इसमें अच्छा सही से पूरा फॉर्मेट बनाया गया है। तो बारह सौ रुपये तक का आप अगर पल्स ऑक्सीमीटर लिया है और आपके पास उसका और इनवॉइस है, बिल है, तो वो उसमें पब्लिश उसके साथ में अटैच करके आप ऐसा रिम्बर्स होता हो या ऑनलाइन करते हो वैसा कर दीजिए और आपको बारह सौ रुपये का ऑक्सीमीटर का जो रिम्बर्समेंट है सरकार प्रोवाइड कराएगी।